तो हेलो एंड welcome again दोस्तों, इंडियन सिनेमा में इस बार एक फिल्म में ऐसी खलबली मचा रखी है जिसने सेम खलबली 22 साल पहले भी मचाई थी। जी हाँ दोस्तों, मैं बात कर रहा हूं Gadar 2 की। 22 साल पहले जब तारा सिंह ने हैंडपंप उखाड़ के दुश्मनों की जो धज्जियां उड़ाई थी, लोग इस फिल्म के दीवाने हो चुके थे। इसके गाने, इसके डायलॉग, इस फिल्म के एक्शन, सनी पाजी ने दिल लूट लिया था सभी का। जी हाँ दोस्तों, वही तारा सिंह आज भी 22 साल बाद जबरदस्त कदर मचाते दिख रहा है, ना कि सिर्फ मूवी में बल्कि सिनेमाघर में भी। तो आज जानेंगे आज अपने नवे दिन में क्या धमाल कर रही है फिल्म और कल आठवें दिन तक कैसी ग्रोथ रही मूवी की, टोटल कितनी कमाई कर सकती है, सब जानेंगे बस कुछ ही देर में। तो वीडियो को अंत तक जरूर देखना अगर आप भी सनी पाजी और तारा सिंह के डाई हार्ट फैन हैं और Gadar 2 का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं तब। लेकिन उससे पहले वीडियो को एक लाइक और नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करना। तो चलिए शुरू करते हैं। जी हाँ दोस्तों, Gadar 2 ने बॉलीवुड इतिहास में जो हिस्ट्री क्रिएट करी है, जो रिकॉर्ड ब्रेकिंग कमाई करी है आफ्टर पठान इन 2023, अमेजिंग। इस साल की दूसरी सबसे बड़ी हाईएस्ट ग्रॉसर मूवी उभरकर सामने आ रही है और ऐसा ही चलता रहा, रोज मोटी कमाई अपने खाते में रखती रही तो ये पठान को भी खदेड़ कर इस साल की नंबर 1 ग्रॉसर भी बन सकती है और कुछ ही दिनों में दंगल जैसी दिग्गज मूवी को भी खदेड़ सकती है। दोस्तों ये मूवी सिर्फ मूवी नहीं रह गई है, एक इमोशन बनकर उभर रही है पूरे भारत में, जिसे जनता 2001 पर छोड़कर आ गई थी और अब सब कुछ रिकॉल हो रहा है वही दोबारा से। वाकई में दोस्तों गदर मूवी नहीं है, एक इमोशन है। और गदर ने अपना पहला हफ्ता कंप्लीट करके दूसरे हफ्ते की जो शुरुआत करी है भाई, अमेजिंग, जो ऐतिहासिक कमाई कर रही है ये फिल्म, इसे कोई भूल नहीं सकता। इसी के साथ दोस्तों जब गदर एक प्रेम कथा आई थी, इस फिल्म ने फिल्म इंडस्ट्री के सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए थे और उस टाइम भी एक सॉलिड अपोनेंट के साथ इस मूवी को क्लैश करना पड़ा था और आमिर खान की लगान फिल्म के साथ ओपन करा गया था। लोग तब भी इस फिल्म को अंडर एस्टिमेट कर रहे थे, लेकिन after success of Gadar first we all know the result. Same clashes अभी भी देखने को मिल रहे हैं, लेकिन इस बार लोगों के दिल में ऑलरेडी पॉजिटिविटी है Gadar 2 के लिए। इसलिए जितनी भी फिल्म साथ में रिलीज हुई हैं, चाहे OMG 2 हो गई या जेलर हो गई या फिर चिरंजीवी की भोला शंकर हो गई, सबको खदेड़ कर रोज ये फिल्म एक मोटी कमाई अपने खाते में रखने में सफल हो रही है। साथ में पठान जैसी इस साल की जाइंट मूवी को भी खदेड़ रही है। लेकिन बॉक्स ऑफिस की बात करने से पहले आपको बता दूं तो Gadar 2 गदर एक प्रेम कथा का सीक्वल है जिसे 2001 में रिलीज करा गया था और इसके लीड में पहली बार सनी पाजी तारा सिंह के रोल में दिखे थे और एक्शन के मामले में बाप बनकर उभरी थी ये film at that time. Tara Singh को वही प्यार फिर से अब मिल रहा है और मूवी में सनी पाजी ने गजब का एक्शन भी करा है। इस बार भी छियासठ साल की उम्र होने के बावजूद जो भी थिएटर से बाहर आ रहा है अपनी पुरानी यादें ताज़ा करके आ रहा है। इसी के साथ दोस्तों मूवी को अनिल शर्मा के डायरेक्शन में लगभग 100 करोड़ के खर्चे पर बनाया गया है और मूवी को 4000 स्क्रीन पर रिलीज करा गया था अपने पहले दिन से। और Gadar 2 ने गदर मचाते हुए अपने पहले ही दिन में इंडियन बॉक्स ऑफिस से 40 करोड़ तक का कलेक्शन किया, दूसरे दिन 43 करोड़ और अपने तीसरे दिन में एक ऐतिहासिक कमाई करते हुए 52 करोड़ का कलेक्शन करा था। और पहले तीन दिन में ही net Indian box office collection एक 35 करोड़ के आंकड़े को टच करने में सफल रही थी ये फिल्म। वहीं अपने चौथे दिन में भी 40 करोड़ का नेट इंडियन कलेक्शन, पांचवें दिन में इंडिपेंडेंस डे का हॉलीडे होने के साथ साथ ऐतिहासिक कमाई अपने खाते में रखी और बॉलीवुड की नंबर वन फिल्म बनी अपने पांचवें दिन में भी इतनी बड़ी कमाई करने वाली और सनी पाजी के करियर की पहली फिल्म बन चुकी थी। जी हाँ दोस्तों, 55 करोड़ का कलेक्शन सिर्फ अपने पांचवें दिन से करा था इस फिल्म ने। इसी के साथ पहले पांच दिन का total net Indian box office collection 234 crore के आंकड़े को टच कर लिया था और पूरी दुनिया से 300 करोड़ के आंकड़े को आराम से टच करने में सफल हुई थी ये फिल्म। उसी के साथ दोस्तों कम समय में फास्टेस्ट 300 करोड़ करने वाली ये पहली फिल्म बन चुकी है बॉलीवुड सिनेमा की। और हिंदी कलेक्शन में बाहुबली, केजीएफ, पठान, संजू, भोला इन सबको खदेड़ चुकी थी अपने पांचवें दिन के कलेक्शन के मामले में। बात करें छठे दिन, सातवें दिन और कल यानी आठवें दिन में कैसी ग्रोथ रही मूवी, भाई साहब अमेजिंग ग्रोथ रही। छठे दिन में 32 करोड़ का आंकड़ा अपने नाम करते दिखी थी ये मूवी। सातवें दिन में 23 करोड़ 80 लाख की कमाई करते दिखी थी और इसी के साथ पहले सात दिन का टोटल कलेक्शन दो सौ तिरासी करोड़ के आसपास हो चुका था और पहले हफ्ते यानी पहले सात दिन का ऑल इंडियन ग्रॉस कलेक्शन 342 करोड़ के आंकड़े को टच करने में सफल रही थी ये मूवी। और पूरी दुनिया से पहले सात दिनों का टोटल कलेक्शन 375 करोड़ के आंकड़े को क्रॉस करने में सफल रही थी। तो पहला वीक तो Gadar 2 का जबरदस्त रहा, लेकिन दूसरे हफ्ते की भी शुरुआत अमेजिंग करते हुए कल अपने आठवें दिन में 20 करोड़ का कलेक्शन अपने खाते में रखा था एंड ऑफ द डे तक। लेकिन वही बात करें आज यानी डे 9 के बॉक्स ऑफिस सिनेरियो की, तो यस आज कल से 2 करोड़ ज्यादा की एडवांस लेते हुए स्टार्टिंग बड़ी जबरदस्त करी है इस फिल्म ने। जी हाँ दोस्तों, 9 करोड़ 10 लाख का एडवांस अपने खाते में रखा है और आज मॉर्निंग, आफ्टरनून और इवनिंग में काफ़ी शोज अपने खाते में रखते हुए ओपनिंग 40 से 45% की ऑक्यूपेंसी रेट के साथ इवनिंग तक 60% ऑक्यूपेंसी रेट दिख रही है। मूवी जबरदस्त ट्रेंड करते दिख रही है, जनता भी भर भर के प्यार दे रही है खूब। और मूवी आज भी कल से थोड़ा ज़्यादा लगभग 30 करोड़ के आंकड़े को अपने नाम करते दिख रही है एंड ऑफ द डे तक। और अपने पहले 9 दिन में net Indian box office collection 332 crore के आंकड़े को क्रॉस करते नजर आएगी सिर्फ net India box office collection के मामले में। इसी के साथ पूरी दुनिया से ये फिल्म आज 430 करोड़ के आंकड़े को आराम से टच करते नजर आएगी और सनी पाजी के करियर की बिगेस्ट ग्रॉसर बनकर उभरेगी ये मूवी, जिसने कम समय में 400 करोड़ के आंकड़े को अपने नाम करा है और इस साल की जाइंट पठान को भी अपने 3 हफ्ते की मोटी कमाई से खदेड़ सकती है ये फिल्म। इसी के साथ बाहुबली के हिंदी कलेक्शन के रिकॉर्ड को तो ये पहले ही खदेड़ चुकी है, साथ में टाइगर जिंदा है मूवी को भी खदेड़ चुकी है और कुछ ही दिनों में दंगल के लाइफ टाइम कलेक्शन रिकॉर्ड को भी खदेड़ देगी Gadar 2 अपने सॉलिड ग्रोथ के साथ। तो दोस्तों मूवी अमेजिंगली ग्रो कर रही है नो डाउट, और जनता का प्यार sunny deol के लिए अनकंडीशनल दिल से निकला है। तो मैंने बहुत बोल लिया, अब आपकी बारी। आप लोगों ने भी Gadar 2 को देख लिया है, आपको मूवी कैसी लगी फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स पर अपना एक्सपीरियंस जरूर शेयर करके जाना। और Gadar 2 क्या 1000 करोड़ का आंकड़ा टच कर पाएगी या नहीं, फटाफट नीचे कमेंट बॉक्स पर अपनी राय जरूर शेयर करके जाना। बाकी मूवी रिव्यू और बॉक्स ऑफिस से जुड़ी सभी अपडेट्स के लिए और बॉलीवुड, हॉलीवुड और साउथ फिल्मों की अपडेट्स के लिए हमारे साथ ऐसे ही जुड़े रहना। और अगर चैनल पे नए हो तो सब्सक्राइब जरूर करना, दूसरा अंगूठे वाला बटन दबा के वीडियो को लाइक जरूर करना। मिलते हैं अगली वीडियो में, जय हिंद।